लॉकडाउन के कारण काफ़ी ऐसे हर चीज़ रुक गई एंड कार मेकिंग कंपनी भी अपनी बहुत सारी upcoming गाड़ी को लॉन्च भी नहीं कर पाई। नहीं तो भाई जो Mahindra Scorpio vitara brezza ना, ये हमें कब को देखने को मिल जाती। एंड आज हम मजे करते हैं इसी गाड़ियों को लेकर, लेकिन भाई कोरोना के कारण सब कुछ लेट हो गया। लेकिन हाँ, ये साल 2022 काफ़ी बढ़िया होने वाला है, क्योंकि भाई इस साल जो गाड़ियाँ नहीं आ पाई थी वो सब आएंगी और जो आने वाली है वो भी आएंगी। जी हाँ, इस साल बहुत सारी गाड़ियाँ लॉन्च होने वाली हैं। एंड भाई इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन गाड़ियों के बारे में जो कि इसी दो तीन महीनों में लॉन्च होने वाली हैं, जिनके लिए आप वेट कर सकते हैं एंड आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा उसके बाद। एंड काफ़ी बढ़िया गाड़ी होने वाली है जिसमें आपको ऐसे ऐसे फीचर्स मिलेंगे, ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी मिलेगी जो कि किसी ने सोची ना होगी एंड आपको भाई काफ़ी मजे आएंगे। एंड हाँ भाई, आप एक और काम कर सकते हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक यार सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका एक सब्सक्राइब मुझे सौ गुना ज़्यादा मोटिवेट करता है एंड मैं ऐसे आपके लिए और वीडियोस लाता रहूँगा। एंड अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना। सो चलिए गाइस, बात कर लेते हैं पहली गाड़ी की जो कि दो तीन महीने में लॉन्च होने वाली है, मारुति सुजुकी vitara brezza. जी हाँ दोस्तों, इस गाड़ी का भी upcoming मॉडल आने वाला है एंड आपने इसके कई सारे स्पेशल शॉट भी देखे होंगे एंड कई सारे न्यूज भी सुनी होगी, जो कि भाई अपने सेगमेंट में एक गेम चेंजर गाड़ी बन सकती है। इसमें आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया फीचर्स मिल जाएंगे। तो भाई जो फीचर्स को लेकर ऐसे ना चौड़े होते हैं बहुत एमजी और किया लोग, वो भी ऐसे दब सी जाएंगी इस गाड़ी के सामने, क्योंकि भाई इसमें आपको ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज मिल रही हैं एंड बहुत ही बढ़िया बढ़िया फीचर्स आपको इस गाड़ी में मिल रहे हैं। गाड़ी की लुक्स काफी अमेजिंग होने वाली है भाई। गाड़ी फ्रंट से बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव होने वाली है। फ्रंट में आपको बिल्कुल नए ग्रिल के साथ आपको बिल्कुल नया बम्पर मिल जाएगा, जिसमें आपको फॉग लैंप की नई हाउसिंग और फ्रंट में आपको बिल्कुल नई एलईडी हेडलाइट्स मिल जाएंगी जो कि फॉलो मी होम के साथ आएंगी। एंड हाँ, इस गाड़ी में आपको 360 डिग्री कैमरा मिल जाएगा जो कि आप देख सकते हैं। एंड हाँ, ये गाड़ी मारुति की पहली गाड़ी होगी जिसका नाम इतिहास में दर्ज होगा, क्योंकि भाई ये मारुति की पहली गाड़ी है जिसमें आपको सनरूफ मिल जाएगी। भले यार पैनारोमिक नहीं है, लेकिन यार मारुति ने कोशिश की, यही बहुत ही बड़ी बात है हमारे लिए कि मारुति कर रहा है <laughs> मतलब मारुति प्रोग्रेस कर रहा है अपनी गाड़ी को बनाने में एंड काफ़ी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज अपनी गाड़ी में डाल रहा है। एंड वेल गाइस, आपको एक और चीज़ बता दूं कि जो मारुति का ना स्मार्ट प्ले प्रो प्लस है जो कि बुलाने में आता है टच स्क्रीन उनका, ये टच स्क्रीन अब मारुति की हर upcoming गाड़ी में आएगा। सो brezza भी उसमें से एक है जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया स्क्रीन होती है एंड आप उससे बोलकर कुछ भी कर सकते हैं। जैसे कि आप अपनी गाड़ी से बोलेंगे नाच मेरी जान पैसा मिलेगा <laughs> तो आपकी गाड़ी ऐसे नाचने लगेगी। एंड ये मेरे सबसे बेकार जोक में से एक था। एंड भाई अगर पीछे की बात करें तो पीछे से गाड़ी काफी ज़्यादा शार्प लुक के साथ सामने आने वाली है। एंड भाई इसकी जो टेल लाइट्स है ना पीछे की, वो मुझे थोड़ा बहुत ना निसान मैग्नाइट की याद दिला रहे हैं, जो कि मतलब एकदम पतली सी और शार्प शार्प सी हो गई है। एंड ये चीज़ भाई काफी इंप्रेसिव लग रही है। भाई अगर नेक्स्ट गाड़ी की बात करें जिसका भी कंफर्म है भी एंड नहीं भी है, <laughs> तो चलो बता देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, आपने महिंद्रा का भी नया टीजर वीडियो देखा होगा एंड नहीं देखा तो आप स्क्रीन के सामने अभी देख सकते हैं अपने, जिसमें आप देख सकते हैं कि महिंद्रा अपनी तीन ईवी गाड़ियों को लॉन्च करने वाला है। एंड भाई मुझे लगता है कि ये एक्स यू वी थ्री हंड्रेड का ईवी वर्जन है and X U V five hundred का ईवी वर्जन है and X U V nine double O का भी ईवी वर्जन है। तो भाई शायद से ये हो सकता है कि महिंद्रा अपनी तीन ईवी गाड़ियों को इस साल मार्केट में उतार सकता है, जो कि यार काफ़ी सही है, हमारा फ्यूचर ईवी का ही है। एंड वैसे भी आजकल पेट्रोल डीजल तो आजकल आसमान में छू रहे हैं, इतने महंगे हो गए हैं क्या ही बताऊँ। एंड CNG भी थोड़ा महंगे होता जा रहा है, तो मेरे हिसाब से ईवी बेस्ट है।
क्योंकि भाई CNG में पावर बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाती है एंड हमें वो बात नहीं मिल पाती जो कि हमें चाहिए होती है, <laughs> वो पावर नहीं मिल पाती। एंड भाई अगर ईवी गाड़ी की पावर की बात करें तो भाई वो नेक्स्ट लेवल रहती है। आप जैसी पंजा रखते हैं अपनी गाड़ी पे, आपकी गाड़ी ऐसी पीछे की तरफ आपको पुश करती है, just like Nexon, M G Z S E V, Hyundai Kona. इन गाड़ी में आपको पावर और पिकअप काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। एंड भाई आप अपनी गाड़ी को चार्ज भी कर सकते हैं <laughs> क्योंकि आपको 500 यूनिट बिजली अब फ्री मिलेगी, <laughs> आप लोग जानते ही होंगे। सो आप अपनी गाड़ी को ऐसे चार्ज करके कहीं भी जा सकते हैं फ्री के बिजली से। एंड भाई अगर नेक्स्ट गाड़ी की बात करें जो कि मतलब पूरा देश उस गाड़ी का बेसब्री से इंतजार कर रहा है एंड मैं भी उसका बहुत ही मतलब बहुत दिनों से इंतजार कर रहा हूँ। एंड भाई पिछले 2-3 सालों से इसकी और एक्स वी सेवन डबल की टेस्टिंग चल रही है, आप लोग समझ गए होंगे। जी हाँ, मैं Mahindra Scorpio की बात कर रहा हूँ, जिसकी टेस्टिंग भाई कंपनी 2-3 सालों से कर रही है लगातार एंड अभी तक लॉन्च नहीं किया है, लेकिन इस साल कंफर्म है एंड इसकी launch date भी हमें कंफर्म ही है कि 15 अगस्त 2022 को ये गाड़ी 100% लॉन्च होगी। क्योंकि भाई आपने ध्यान दिया होगा महिंद्रा थार साल 2020 15 अगस्त को ही रिवील हुई थी, Mahindra X U seven double O साल 2021 14 अगस्त को ही रिवील हुई थी, अगस्त महीने में ही। हाँ वो एक दिन पता नहीं आगे क्यों कर दिया, लेकिन उसी के बीच लॉन्च हुई थी। एंड ये गाड़ी भी 15 अगस्त को ही लॉन्च होगी 2022 में ही। सो ये चीज़ भाई काफ़ी सही है एंड काफ़ी मजे आएंगे आपको। एंड भाई इस गाड़ी का बेसब्री से सब लोग इंतजार कर रहे हैं क्योंकि भाई इसमें आपको ऐसी टेक्नोलॉजी मिलेगी एंड ऐसे ऐसे फीचर्स मिलेंगे <laughs> जो कि किसी ने सोची ना होगी। एंड भाई अभी तक Mahindra Scorpio के जितने भी upcoming जनरेशन आए हैं उसमें हमें कुछ खास चेंजेस तो नहीं मिले देखने को। चेंज हुआ तो उनकी हेडलाइट्स, उनकी टेल लाइट्स एंड थोड़े बहुत डिजाइन तो लगभग से आपको वही मिलते हैं। एंड क्या ही चेंज मिला यार आपको। एंड अभी वाली Mahindra Scorpio तो यार बाहर से एकदम मस्त लगती है। एंड भाई आज भी अगर कोई भी ब्लैक Scorpio S11 अगर रोड से गुजरती है सो कोई भी बंदा भाई एक बार उसको पीछे मुड़ के जरूर देखेगा क्योंकि भाई लगती मस्त है इतनी। सो पता नहीं अगली वाली Scorpio इतनी मस्त हो पाएगी नहीं हो पाएगी, लेकिन भाई अच्छी होगी, ऐसा थोड़ी होगा। कंपनी मतलब मेहनत करेगी एंड अच्छी बनाएगी भाई, क्योंकि भाई 2-3 सालों से कंपनी इस गाड़ी में इतना काम कर रही है। एंड अभी वाली जो Mahindra Scorpio का Interior है वो कुछ खास तो हमें मिलता नहीं है एंड बेकार ही लगता है यार। एंड भाई हमें फीलिंग नहीं आती है कि हम 20 लाख की गाड़ी के अंदर बैठे हैं, लेकिन हाँ जो नेक्स्ट जनरेशन Mahindra Scorpio आने वाली है उसमें आपको बैठ के लगेगा, बल्कि आपको वो भी लगेगा कि आप और भी ज़्यादा महंगी गाड़ी में बैठे हैं, जैसे कि फॉर्च्यूनर और एंडीवर में आपको फीलिंग आती थी, सो आपको कुछ ऐसी फीलिंग आने वाली है। एंड ये Mahindra Scorpio four by four and ऐसी बहुत सारी ऐसी फीचर्स के साथ आएगी जो कि भाई बहुत ही मजेदार होने वाले हैं एंड आपको काफी सही लगेगा भाई। एंड भाई आप एक और चीज कर सकते हैं, अभी तक यार सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे आपको भी ऐसे मजे आए एंड मेरे को भी। सो गाइस ये थी सारी गाड़ियां जो कि 2-3 महीने में लॉन्च होने वाली हैं। एंड ऐसा नहीं है कि बस यही गाड़ी लॉन्च होगी, बहुत सारी गाड़ियां लॉन्च होने वाली हैं इस साल, लेकिन ये गाड़ियां इसी 2-3 महीने में ही लॉन्च होने वाली हैं। वेल गाइस ये थी वीडियो, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much.